तो SEBI क्या है? SEBI है Securities and Exchange Board of India. तो Securities and Exchange Board of India इसका फुल नेम है और ये स्टैब्लिश हुई थी ट्वेल्थ अप्रैल 1988 को। किसके थ्रू? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के through. Ministry of finance means government, central government की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के थ्रू ट्वेल्थ अप्रैल 1980 को ये स्टैब्लिश हुई थी। लेकिन इन अगर हम बात करें इसके एक्ट की कि SEBI का एक्ट कब पास हुआ था, तो SEBI का एक्ट ट्वेल्थ जून 1992 को पास हुआ था। सो SEBI एक्ट 1992 है। और जब ये पूरा नॉर्म्स और रूल्स की किसके अकॉर्डिंग SEBI की क्या रूल्स है, क्या प्रोविजंस रहेंगे, कैसे वर्किंग होगी, वो सारी चीज़ें यहाँ पे फ्रेम हुई। तो तब जाके ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी बनी। तो is a statutory regulatory body that was established by the government of India in 1992 for protecting the interest of investor investing in securities along with regulating the securities market. So main objective क्या हो जा रहा था, इसको इसी पर्पज़ के लिए स्टैब्लिश किया गया था कि जो इन्वेस्टर्स इन्वेस्ट करते हैं उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करे, कंपनीज उनको चीट ना करें, जहाँ जिन जगह पे जिन चीज़ों में वो इन्वेस्ट कर रहे हैं तो कंपनीज उनको चीट ना कर सके, और आ, किस तरीके से पूरा वो मार्केट रेगुलेट हो, सिक्योरिटी मार्केट, इसका भी पूरा वर्क SEBI के लिए डाला गया कि SEBI इन चीज़ों को डील करेगी। तो इसी पर्पज़ से SEBI को स्टैब्लिश किया गया था। SEBI also regulate how to stock market and mutual fund fund functions. तो कैसे स्टॉक मार्केट काम करेगा, उसकी वर्किंग कैसे होगी, म्यूचुअल फंड कैसे वर्क करेगा, ये सब भी SEBI ही रेगुलेट करती है। तो SEBI की जो हेडक्वार्टर है, मेनली जो बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है वो कहाँ पे है, बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स इन मुंबई, मुंबई में। और इसका नॉर्दर्न, ईस्टर्न और साउथर्न वेस्टर्न रीजनल जो ऑफिस है वो न्यू दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई एंड अहमदाबाद में है। तो ये इनके पूरा ऑफिस का हो गया। अब हम बात करते हैं कि SEBI को ऑब्जेक्टिव क्या है। तो जो कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है हम उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला क्या हो गया कि स्टॉक एक्सचेंज की जो एक्टिविटी है उसको रेगुलेट करना, मतलब स्टॉक एक्सचेंज कैसे वर्क करेगा, उसकी फंक्शनिंग कैसे होगी, ये कौन रेगुलेट करता है, SEBI, इसी के अकॉर्डिंग वो वर्क करेंगी। तो और दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या हो गया, इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करना। ये सबसे इनका इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कि SEBI क्या करती है कि जो इन्वेस्टर्स हैं वहाँ पे उनके राइट्स को, उनके इंटरेस्ट को, उनके हित को, इंटरेस्ट मतलब ये जो अमाउंट इंटरेस्ट मिलता है वो नहीं, उनके हित को प्रोटेक्ट करती है कि उनके साथ कुछ भी गलत ना हो, जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो सेफ रहे, कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना आने पाए। देन क्या करती है, ये प्रिवेंट करती है किसी भी तरीके से फ्रॉडलेंट प्रैक्टिस प्रैक्टिसेस को या माल माल प्रैक्टिसेस की, जो कि स्टॉक एक्सचेंज में जनरली लोग करते हैं कि ट्रेडिंग के ड्यूरेशन में गलत इन्फॉर्मेशन देना, गलत तरीके से वर्क कर देना, तो वो इन सब चीज़ों को रोकती है। ये भी इन्हीं का काम है, SEBI का ही मेन ऑब्जेक्टिव था। इसके अलावा SEBI और क्या डिसाइड करती है कि जो भी इस पूरे स्टॉक एक्सचेंज में जो फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज है, मीन्स जो इन्वेस्टर और कंपनी के बीच में जो डील कर रहे हैं, वो लोगों के लिए क्या कोड ऑफ कंडक्ट होगा, उन्हें किस तरीके से काम करना चाहिए, आ, उनके क्या नॉर्म्स होंगे, वो भी कौन डिसाइड करेगा, SEBI डिसाइड करती है, ये भी उन्हीं का ऑब्जेक्टिव है। तो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स मतलब जैसे अंडरराइटर्स हो गए, ब्रोकर्स हो गए, मर्चेंट बैंकर्स हो गए, पोर्टफोलियो मैनेजर्स हो गए, ये सारे के सारे फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स की कैटेगरी में आते हैं और इनके लिए कोड ऑफ कंडक्ट भी SEBI डिसाइड करती है। तो ये भी SEBI के ही ऑब्जेक्टिव में आ जाता है। इसके अलावा SEBI को बैलेंस मेंटेन करके रखना होता है कि जो भी स्टैट्यूटरी रेगुलेशन है वो भी अच्छे से हो सके और जो SEBI की वर्किंग है, SEBI का जो मेन फंक्शन है वो भी अच्छे से परफॉर्म हो सके। उसके बाद हम देखते हैं कि SEBI के फंक्शन क्या क्या हैं, राइट। तो SEBI के functions को हम तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोटेक्टिव फंक्शन क्या है। प्रोटेक्टिव फंक्शन जैसा नाम सजेस्ट कर रहा है कि प्रोटेक्शन के लिए, कि कुछ भी मतलब किसी के साथ भी कुछ गलत ना होने पाए, उस पर्पज़ से ये क्या क्या वर्क करती है। तो ये क्या करती है, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोहिबिट करती है। अब प्रोटेक्टिव प्रोटेक्शन किसको देगी, इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट करने के लिए है। सो ये क्या करती है, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोहिबिट करती है, रोकती है। तो हमारे यहाँ इनसाइडर ट्रेडिंग क्या है, पूरी तरीके से इलीगल है। इनसाइडर ट्रेडिंग मतलब क्या हो गया कि जैसे देखिए स्टॉक मार्केट में डीलिंग होती है, तो स्टॉक मार्केट में कैसे डील होती है, शेयर्स की प्राइजेस बढ़ जाती हैं, शेयर शेयर की प्राइजेस डाउन हो जाती हैं, जो स्टॉक्स हैं, जो सिक्योरिटीज़, उनकी प्राइजेस कभी अप कभी डाउन हो रही होती हैं। तो जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो क्या करते हैं, जब प्राइस कम होती है तो उसको परचेज कर लेते हैं, जैसे प्राइस रेज होती है उसको क्या कर देते हैं, सेल कर देते हैं। तो और ये प्राइस इंक्रीज और डिक्रीज कहीं हद तक हम बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, पर हाँ एक फैक्टर अगर लेके चलते हैं डिमांड और सप्लाई, तो हाँ डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे भी चलता है। अब डिमांड जैसे मान लीजिए बायोटेक है, बायोटेक फार्मास्यूटिकल कंपनी है, तो बायोटेक की क्या हो गई, आपका कोरोना वायरस की वैक्सीन्स के लिए वर्क कर रही है। तो अब हमें पता है कि हमें जैसे ये बात पहले से किसी को पता चल गई कि बायोटेक का क्या हो गया, बायोटेक को अभी गवर्नमेंट मंजूरी देने वाली है, इनका बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पास होने वाला है, ये इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी। अब ये इन्फॉर्मेशन किसी ने मार्केट में लीक कर दी, जब मार्केट में लीक कर दी तो क्या हो गया, लोगों को पता चल गया कि अच्छा बायोटेक में कुछ अच्छा खासा होने वाला है, इनका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट पास होने वाला गवर्नमेंट। अब ये कैसी इन्फॉर्मेशन थी, वो इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी, टाइम के अकॉर्डिंग ये आता तो टाइम के अकॉर्डिंग इसके रेट इंक्रीज या डिक्रीज होते हैं, लेकिन अब कुछ लोगों के थ्रू ये इन्फॉर्मेशन लीक हो गई। अब जिनको ये इन्फॉर्मेशन पता चली, एक या दो लोग, वो क्या करेंगे, फटाफट बायोटेक के बहुत सारे शेयर्स को परचेज कर लेंगे। तो वो हब में क्या किए अपने आप से, अब उस टाइम तो नॉर्मल रेट चल रहा होगा, क्यों, क्योंकि अभी तो प्रोजेक्ट पास नहीं हुआ है, अभी तो मार्केट में उसकी डिमांड नहीं आई है, तो शेयर्स क्या हो गए, नॉर्मल रेट में ट्रेड हो रहे हैं। पर इनको पता चल चुका है, तो ये जो एक दो लोग हैं इन्होंने क्या किया, इनसाइडर इन्फॉर्मेशन निकाल ली और इन्होंने क्या किया, बहुत लॉट में शेयर्स को परचेज कर लिया कम दामों पे। अब जैसे ही गवर्नमेंट की साइड से वो प्रोजेक्ट पास हो गया, मार्केट में न्यूज़ आ गई, न्यूज़पेपर में ये न्यूज़ आ गई कि बायोटेक का ये प्रोजेक्ट पास हो गया, तो अब क्या हो गया, लोग क्या सोचेंगे, अरे ये तो बहुत प्रॉफिट कमाने वाली कंपनी है, तो मतलब ये डिविडेंड भी बहुत अच्छा देगी, तो चलो इसके शेयर्स परचेज करते हैं। अब ये जो जिन्होंने परचेज करके हब में रखा था वो क्या करेंगे, वहाँ पे अपना आपको रेट लगाना पड़ता है कि हम इस रेट पे सेल करेंगे इन शेयर्स को। तो ये क्या करेंगे, प्राइसेस हाई करके सेल करेंगे, चूँकि लोगों को ख़रीदना है, इसमें इन्वेस्ट करना है, तो वो क्या करेंगे, हाई प्राइस पे शुरू कर देंगे। ऐसा क्यों हो पाया? कुछ लोगों के हाथ में पूरे शेयर्स आ गए, तो ये क्या हुआ, इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से। इनसाइडर ट्रेडिंग की तो ये पूरा इलीगल टर्म हो गया कि इंटरनल न्यूज़ आपको मार्केट में फ्लो हो गई, एक दो लोगों के पास इंटरनल न्यूज़ आ गया, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने होर्डिंग करके रख ली शेयर्स की और बाद में अपने मनचाहे रेट पे शेयर्स को सेल किया। तो SEBI इसको प्रोटेक्ट करती है क्योंकि इससे जो नॉर्मल इन्वेस्टर्स हैं उनको लॉस होता है, राइट। तो ये चीज़ एक इनसाइडर ट्रेडिंग हो गई। इसके अलावा चेक प्राइसिंग रिगिंग, ये क्या करती है, प्राइस रिगिंग को चेक करती रहती है। Price rigging in the sense price fixing. Price rigging British term है, वहीं के अगर आप अमेरिकन टर्म की बात करें तो उसको प्राइस फिक्सिंग कह देते हैं। तो कुछ कंपनीज क्या करती हैं, जो स्टॉक जो ये रेगुलेट कर रहती हैं, स्टॉक रेगुलेटर्स होती हैं, वो क्या कर लेती हैं, प्राइस फिक्स कर लेती हैं, मिनिमम और लोअर प्राइस फिक्सिंग होती है। अब ये क्या करते हैं, उसके अकॉर्डिंग अपना जो है शेयर्स ट्रेड करते हैं कि हम प्रॉफिट ज़्यादा कमा सकें। तो ये जो है गलत हो जाता है। अब जैसे इनसाइडर ट्रेडिंग की बात कर ले तो, या प्राइस रिगिंग की बात करते हैं तो अभी जैसे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ थी, उसको स्टॉक मार्केट ने पूरा वन ईयर के लिए बैन कर दिया है कि वो डेरिवेटिव जो जैसे सिक्योरिटीज़ होती है ना, शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स, वैसे डेरिवेटिव भी सिक्योरिटीज़ होती हैं, तो डेरिवेटिव में डील नहीं कर सकती हैं स्टॉक मार्केट में पूरे एक साल के लिए। तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ पे एक साल का बैन भी लगाया, प्लस पेनाल्टी भी चार्ज की। तो ये क्या हुआ, ये इन्हीं वजह से हुआ, प्राइस रिगिंग वगैरह और इनसाइडर ट्रेडिंग की वजह से हुआ। And then promoting fair practices, तो ये क्या कहती है, ये, ये SEBI का काम क्या होता है कि फेयर प्रैक्टिसेस, मतलब आप अच्छे तरीके से काम करो, इस तरह से मॉल माल प्रैक्टिसेस मत करो कि झूठ मूठ की खबरें फैला दो मार्केट में। आपको हर्षद मेहता का केस याद हो, बहुत बड़ा स्कैम था हर्षद मेहता का, तो वो भी इन्हीं सब चीज़ों के थ्रू, इनसाइडर ट्रेडिंग वगैरह के थ्रू, प्राइस रिगिंग के थ्रू ही हुआ था। तो वो कहते हैं कि ऐसी चीज़ें ना हो, तो उस पर बैन करके और उनको ज़्यादा पेनाल्टी चार्ज करके लोगों को मैसेज देती है और फेयर प्रैक्टिसेस को प्रमोट करती है। फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइडर, तो SEBI ये भी करती है कि न्यूज़ आपको एजुकेशन प्रोवाइड करती है, छोटे छोटे टर्म्स के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। आप देखेंगे कि छोटे मोटे ऐड आते रहते हैं जो SEBI के थ्रू रेगुलेट किए जाते हैं कि जिससे इन्वेस्टर्स को उस बारे में आइडिया लगे। आप रेडियो पे सुनेंगे तो रेडियो पे भी छोटे मोटे ऐड बना के वो न्यूज़ देती है कि SEBI के अकॉर्डिंग आप किसी की कही हुई बातों में इन्वेस्ट मत करें। इस तरह से छोटे मोटे ऐड देके वो फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड करती रहती है, राइट। अब बात करते हैं रेगुलेटरी फंक्शन की। सो रेगुलेटरी फंक्शन, ये तो प्रोटेक्टिव फंक्शन हो गए। क्या क्या हो गया, इनसाइडर ट्रेडिंग को प्रोवाइड करना, प्राइस रिगिंग को प्रोवाइड करना, फेयर प्रैक्टिसेस को प्रमोट करना और फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोवाइड करना। अब रेगुलेट कैसे करना है ना, रेगुलेशन इनका वर्क कैसे होगा उसकी भी फंक्शनिंग है। तो ये क्या करती है, रूल्स एंड रेगुलेशन को फ्रेम करती है, गाइडलाइंस देती है कि आपको काम कैसे करना है, आपका कोड ऑफ कंडक्ट कैसा होना चाहिए। सभी कॉर्पोरेट्स को, इंटरमीडियरीज को, कंपनीज को, सभी को बताती है कि आपको इस तरीके से काम करना चाहिए। अगर आप स्टॉक मार्केट में डील कर रहे हैं तो आपको ये नॉर्म्स फॉलो करने पड़ेंगे। फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज कोई बनना चाहता है, ब्रोकर बनना चाहता है, तो आपके पास कैपिटल कितनी होनी चाहिए, आप किस तरह के होने चाहिए, कितने लोग होने चाहिए, पूरे कोड ऑफ कंडक्ट, पूरे नॉर्म्स यहाँ पे आपको SEBI की गाइडलाइंस में मिल जाते हैं। सभी के लिए रहते हैं, मर्चेंट बैंकर, पोर्टफोलियो मैनेजर सभी के, अंडरराइटर सभी के लिए होते हैं। तो ये इसके बेसिस पे क्या करती है, रेगुलेटरी फंक्शन को परफॉर्म करती है। टाइम टू टाइम क्या करती है, क्वेश्चन इंक्वायरीज करती रहती है, स्टॉक एक्सचेंज की में ऑडिट कराती रहती है कि चीज़ें सही से हो रही कि नहीं, चेक करती रहती है। और इसके अलावा क्या करती है, stock brokers, merchant bank brokers जो होते हैं, इन सब की वर्किंग को रेगुलेट करती है, चेक भी करती है, रेगुलेट भी करती है कि सही तरीके से ये वर्क करें, जैसे जैसे बताया जा रहा है मतलब जो गाइडलाइंस है उसके अकॉर्डिंग ये फॉलो करें। इसके अलावा आप क्या फंक्शन हो गया, डेवलपमेंट फंक्शन, तो प्रोटेक्ट कर रही है इन्वेस्टर को, जो वर्किंग हो रही है उसको अच्छे से रेगुलेट करा रही है। इसके अलावा डेवलपमेंट भी करती है। तो डेवलपमेंट कैसे करती है, इंटरमीडियरीज जो होते हैं, जो सिक्योरिटी मार्केट को डील कर रहे थे, उनको ट्रेंड करके, उनको नॉलेज प्रोवाइड करके भी ये क्या करती है, उनकी डेवलपमेंट करती है। तो it's all about the function of SEBI, protective, regulatory and development. तो ये पूरा हमने फंक्शन और ऑब्जेक्टिव और मेन मोटिव SEBI को देख लिया।
तो SEBI के पास क्या क्या पावर है, हम जानते हैं कि जो security exchange board of India होती है वो बेसिकली इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करने के लिए होती है। उसका जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है वो इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करना होता है और सिक्योरिटीज़ मार्केट को और डेवलप करना होता है। तो एक्चुअली जब हम इसके पावर की बात कर रहे हैं तो इसका पावर भी इन दोनों के रिगार्डिंग होगा कि अगर वो इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करना चाहती है, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना चाहती है, तो उसके रिगार्डिंग वो क्या क्या उसके पास पावर है, और दूसरी साइड जो सिक्योरिटी मार्केट को वो डेवलप करना चाहती है तो उसके रिगार्डिंग उसके पास क्या क्या पावर होती है। ठीक है, तो इनके पावर को बेसिकली हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो protect the development of security market and second one is what, to protect the interest of investors. इन दोनों के रिगार्डिंग इनके पावर को हम डिस्कस करेंगे। और बेसिकली ये दोनों ही पावर को अगर देखा जाए तो दोनों ही पावर ओवरऑल सिक्योरिटी मार्केट को डेवलप करने में ही है। इंडिया का सिक्योरिटी मार्केट और डेवलप हो, स्टॉक मार्केट और अच्छा वर्क करे, उसके लिए ये दोनों ही पावर वर्क कर रही हैं जो कि SEBI करती है, है ना। तो अगर वैसे देखें तो SEBI ना तीन तरह से काम करती है। उसकी जो पावर है ना वो तीन तरीके की, वो क्वाजी जुडिशियल होती है, मीन्स वो कुछ चीज़ों के रिगार्डिंग जजमेंट देती है, क्योंकि जो भी माल प्रैक्टिसेस हो रही होंगी, जो भी फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ हो रही होंगी उनके लिए उसके रिगार्डिंग वो जजमेंट दे सकती है। वो क्वाजी एग्जीक्यूटिव होती है, क्योंकि जितने भी रूल्स रेगुलेशंस गवर्नमेंट के हैं, जो भी नॉर्म्स हैं, कंपनीज एक्ट के भी जो एप्लीकेबल है या सिक्योरिटीज़ कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के भी जो रूल्स एंड लॉ बाई लॉज हैं, उन सबको इम्प्लीमेंट कराने में आपकी SEBI का रोल होता है। तो वो क्वाजी एग्जीक्यूटिव का रोल करती है। वहीं क्वाजी लीगल भी होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसका पावर ये भी होता है कि नए जो लॉ है कि इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट किया जा सके या गाइडलाइंस इशू करनी हो मर्चेंट बैंकर के रिगार्डिंग, इंटरमीडियरीज के रिगार्डिंग बेसिकली, तो उसके लिए वो नई गाइडलाइंस, नया रूल भी फ्रेम करती है। तो वो ये सारा काम करना उसकी पावर में ही आता है। तो अगर हम ओवरऑल देखें ना तो SEBI का पावर बहुत ज़्यादा बड़ा है और मोटिव एक है कि पूरे मार्केट को कैसे डेवलप किया जाए। तो सिक्योरिटीज़ मार्केट को डेवलप करने में जो पहली पावर है उनकी क्या है, power to seek information. SEBI क्या करती है, SEBI को अगर किसी भी कंपनी के रिगार्डिंग, किसी भी फंड के रिगार्डिंग, जो भी इन्वेस्टमेंट के लिए है, जो कैपिटल्स इशू किए जा रहे हैं उसके रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो पर्टिकुलर कंपनी से वो इन्फॉर्मेशन ले सकती है कि कहाँ से फंड आना है, या किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग उनको अगर कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसके पास पावर है कि वो इन्फॉर्मेशन वो मांग सकती हैं। दूसरा, पावर टू इंस्पेक्शन। SEBI जो होती है पूरी तरीके से एम्पावर्ड है इंस्पेक्शंस करने की। मतलब अगर किसी कंपनीज़ के या किसी भी इशूअर्स के जो कि मार्केट में अपने शेयर्स वगैरह, बॉन्ड्स वगैरह इशू कर रहे हैं, तो इनमें से किसी के भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, उसके रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट्स को, उनके रिकॉर्ड को, किसी की भी कंपनी जो कि स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, अपनी सिक्योरिटीज़ को लिस्ट करा चुकी है या लिस्ट कराना चाह रही है, उनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स को अगर वो चेक करना चाहे तो बिल्कुल कर सकती है। उसे इंस्पेक्ट करने की पावर SEBI के पास है। और बट ऑब्वियस सी बात है, इससे सिक्योरिटी मार्केट और अच्छा होगा, स्ट्रॉन्ग पोजीशन होगा, क्योंकि जो पार्टिसिपेंट्स हैं अगर वो सही से काम करेंगे तो पूरा मार्केट डेवलप होगा। और उसके लिए रिगार्डिंग के उसके लिए ज़रूरी क्या है कि जो भी पार्टिसिपेंट्स हैं, चाहे वो इन्वेस्टर हों या वो आपके कंपनीज हों जो कि इन्वेस्ट, जो भी अपने शेयर्स वगैरह इशू कर रही हैं, इशूअर्स हों, दोनों में से कोई भी हो या फिर इंटरमीडिएरीज ही क्यों ना हो, कोई भी अगर उन्हें ये पता हो कि वो कोई भी ऐसी फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होंगे या कोई भी ऐसा वर्क करेंगे तो SEBI उनको रेगुलेट कर सकती है, उसके लिए नए नॉर्म्स निकाल सकती है, उनके बुक्स को कभी भी चेक कर सकती है। तो अगर उनको पता होगा कि ये सारे काम SEBI कर सकते हैं तो बट ऑब्वियस सी बात है वो वर्किंग को स्मूथ रखेंगे और ट्रांसपेरेंसी मेंटेन रखेंगे। तो ये SEBI के पास पावर होती है किसको इंस्पेक्ट करने की। Power of civil court exercisable by SEBI. तो जो सिविल कोर्ट की पावर होती है, मतलब कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908, तो उसमें जो सिविल कोर्ट की पावर होती है ना, वो सारी पावर जो होती है SEBI के पास भी होती है। मतलब उसमें से सिविल कोर्ट्स की जो कुछ पावर्स होती हैं वो कुछ पावर्स जो है SEBI के पास भी होती है। जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर हम बात करें तो जैसे किसी को समन करना, समन करने का मतलब कि अगर किसी पर्सन को कोई कंपनी का कोई एंटिटी है, कोई पर्सन है जिसको SEBI को लगता है कि उस पर्टिकुलर ऑडिटर को, सीए को, उस इंटरमीडियरीज को, उस कंपनी के मैनेजमेंट को, किसी को भी अगर SEBI को लग रहा है कि उसको यहाँ पे आना ज़रूरी है, जिस भी जगह पे SEBI बुला रही है, उनसे कोई बात करनी है, कुछ भी करना है, तो वो उनको समन भेज सकती है कि आप समन या उनको उस जगह पे अटेंड करने के लिए कि आप आके चीज़ें बताइए या डिटेल दीजिए, उसके लिए उन्हें फोर्स कर सकती है। तो उनके पास वो पावर होती है, है ना। इसके अलावा क्या होती है, जैसे सी जैसे कोर्ट्स के पास पावर होती है ना कि कहीं किसी भी चीज़ को इंस्पेक्ट करा ले, वैसे इनके पास भी पावर होती है कि कोई भी डॉक्यूमेंट्स हैं, कोई भी बुक्स हैं, उन सबको वो क्या कर सकती है, आराम से चेक कर सकती है, उसको इंस्पेक्ट करा सकती है। इसके अलावा पर्टिकुलर एरिया से अगर कोई एविडेंस कलेक्ट करना है तो होता है ना कि हम अब कहीं जा रहे हैं, देख रहे हैं कि क्या क्या गलत है, क्या क्या सही है, लेकिन वहाँ से कोई चीज़ ला नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे इनके पास ये भी पावर होती है कि अगर कोई एविडेंस है और उसे कलेक्ट करना चाहते हैं तो ये SEBI के पास पावर कि वो उसे भी कलेक्ट कर सकती है। तो इस तरह से कुछ सिविल कोर्ट्स के जो पावर्स हैं वो कौन एक्सरसाइज करता है, SEBI एक्सरसाइज करती है। Power to issue directions, SEBI के पास पावर क्या होती है कि जो भी चीज़ें हैं उनके रिगार्डिंग वो डायरेक्शन इशू करेगी। मतलब डायरेक्शन इशू किसको क्या करना है, जो भी इंटरमीडियरीज हैं जो वर्कआउट कर रहे हैं वो प्रॉपर मैनर में करें, सिक्योरिटीज़ मार्केट के लिए जो रूल एंड रेगुलेशन फ्रेम किए गए उसके अकॉर्डिंग करें, उसके लिए उनको डायरेक्शन दे सकती है। जो भी मैनेजमेंट है, है ना, कंपनीज़ के जो भी मैनेजमेंट है उनको प्रॉपर डायरेक्शन दिया जाएगा कि कैसे अपने इश्यूज़ को लाना है, इश्यूज़ को लाते वक्त क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशन को समझना है। तो ये सारी चीज़ों की पावर किसके पास है, SEBI के पास है। इसके अलावा क्या है, power to search and seizure. मतलब ये क्या होता है कि आर, जो आपकी SEBI है ना उसके पास पूरी पावर है कि अगर वो कहीं जाना चाहे, किसी कंपनी के प्रीमाइसेस में जाना चाहे, देखिए हाँ SEBI है, अब आपको वहाँ पे किसी को बुलाना, सब चेक करना, सब कुछ करना है, किसी से कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है, किसी को इन्फोर्स करना है, किसी डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग उनके डॉक्यूमेंट्स मंगाना है, वो सब कर सकती है। लेकिन अगर किसी भी कंपनी के प्रीमाइसेस में जाके वहाँ की चेकिंग करना, वहाँ पे सर्च करना है, तो ये SEBI के पास ये भी पावर है कि उस प्रीमाइसेस में जाके वो चेकिंग कर सकती है। इवन दो वो चेकिंग भी कर सकती है, वहाँ पे जो भी चीज़ें उसको कस्टडी में लेनी वो कस्टडी में भी ले सकती है, और अगर उन्हें लगता है कि ये चीज़ गलत है तो उसको सीज़ भी कर सकती हैं। उनके पास पूरे तरीके से सीज़ करने का भी पावर है, है ना। तो ये, ये जो पूरा पावर है ना वो security exchange board of India का जो अमेंडमेंट एक्ट हुआ 2002 का, उसमें उनके नया सेक्शन इंसर्ट किया गया, सेक्शन 11 सी, और उसके अंदर उनको ये पावर ग्रांट करी गई है, है ना। इसके अलावा भी SEBI के पास बहुत सारी पावर्स हैं, जैसे कि अपॉइंटमेंट करना है ना। तो अगर जो ऑफिसर्स हैं इनकी मतलब जो रेगुलेशन पूरा कंप्लीट कराने के लिए किसी भी ऑफिसर्स के अपॉइंटमेंट है ना, तो वो ऑफिसर्स के अपॉइंटमेंट भी SEBI कर सकती है।
इसके अलावा जैसे सिविल कोर्ट का हमने आपको बताया ना कि मतलब उनकी पावर है, तो ऐसे ही SEBI के पास पावर ये इस चीज़ की भी है कि अगर उन्हें लगता है कि पर्टिकुलर पर्सन को अरेस्ट करना है और वो किसी भी ना किसी माल प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व है, कोई फ्रॉडलेंट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, तो बिना सर्च वो मतलब बिना वारंट के भी उसको अरेस्ट कर सकती है। SEBI के पास भी पावर है और ऑफिसर्स के पावर, जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनके पास भी पावर है, लेकिन मतलब उनकी जो रैंक होनी चाहिए वो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट से नीचे की रैंक नहीं होनी, उससे लोअर रैंक नहीं होनी चाहिए, उससे ऊपर की रैंक वाले जो ऑफिसर्स हैं उनके पास ये पावर होती है कि बिना वारंट के भी पर्टिकुलर पर्सन को वो अरेस्ट कर सकते हैं। तो SEBI के पास यस ये वो भी पावर है कि वो किसी को अरेस्ट करवा सकती है कि अगर उसको लग रहा है कि ये पर्सन गलत है या गलत काम कर रहा है तो उसको अरेस्ट करने की भी पूरा पावर है। जितने भी इश्यूज़ आ रहे हैं, है ना, जो डायरेक्शंस की बात करें हमने कि इशू के लिए डायरेक्शन, तो जितने भी इशू लाए जा रहे हैं उनके साथ क्या क्या एप्लीकेशन के रिगार्डिंग नॉर्म्स होगा, अलॉटमेंट के रिगार्डिंग नॉर्म्स होगा, प्रॉस्पेक्टस के रिगार्डिंग जितने भी नॉर्म्स हैं वो सारे इशू किए जाते हैं और उसी हिसाब से कंपनीज़ को अपने नए इश्यूज़ को लाना होता है, उसी तरह से मेंटेन करना होता है। नेक्स्ट पावर क्या होती है, जैसे यहाँ तो हमने देख लिया कि सिक्योरिटी मार्केट को डेवलप करने के लिए SEBI के पास क्या क्या पावर है, है ना, कि ऑफिसर्स को भी अपॉइंट कर सकती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग उनके रूल्स के अकॉर्डिंग वर्क करती है, तो उसके रूल्स को भी नोटिफाई करने का भी, उसको भी देखने का भी, उस नोटिफिकेशंस को उसके आपसे वर्कआउट करने का भी पावर होता है, डायरेक्शन इशू करने का पावर होता है, सिविल कोर्ट के सिविल कोर्ट के पावर्स को भी एक्सरसाइज करने का पावर होता है, इंस्पेक्शन का होता है, इन्फॉर्मेशन का होता है, ऐसे बहुत सारे पावर्स हमने देखे वहाँ पे। अब हम बात करते हैं कि SEBI के पास इन्वेस्टर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के रिगार्डिंग कौन कौन से पावर है। मतलब ऐसे उसके कुछ पावर्स है ना जो बेसिकली किस चीज़ की तरफ इशारा करते हैं कि इन सारे पावर की वजह से इन्वेस्टर्स का जो इंटरेस्ट है ना वो स्ट्रॉन्ग रहेगा, वो सेफ रहेगा, वो प्रोटेक्ट रहेगा, है ना। और बेसिकली अगर इन्वेस्टर प्रोटेक्ट रहेगा तो सिक्योरिटी मार्केट ऑलरेडी डेवलप होगा। तो ओवरऑल भी अगर आपको अगर क्वेश्चन में ऐसा आता है कि आप SEBI के पावर्स बताइए जिससे कि इंडिया का सिक्योरिटी मार्केट और डेवलप हो, तो आप उसके अंदर नहीं ये सारे पावर लिख सकते हैं। इन्वेस्टर को प्रोटेक्ट करने के भी जो पावर है ना वो सारे पावर भी आप उसके अंदर मेंशन कर सकते हैं। ओके, तो अब हम इसको बाइफरकेट करके देखते हैं कि इंटरेस्ट के इन्वेस्टर के लिए प्रोटेक्ट करने के लिए कौन कौन से पावर हैं। तो एक हो गया पब्लिक इंटरेस्ट में एडवर्टीजमेंट करना, तो इन्वेस्टर्स के अवेयरनेस के प्रोग्राम्स लाना, मतलब जो भी इश्यूज़ आ रहे हैं, जिस फीचर्स के साथ आ रहे हैं, जो इंस्ट्रूमेंट लाए जा रहे हैं, उसमें मिनिमम प्रिकॉशंस क्या क्या हैं, कैसे उस इन्वेस्टमेंट को चूज़ कर सकते हैं, उसके रिगार्डिंग वो एडवर्टीज़मेंट SEBI लाती है, जिससे कि जो इन्वेस्टर्स हैं ना वो अवेयर हो सके कि कैसे कैसे चीज़ें होंगी। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि SEBI जो होती है ना, जब डायरेक्शन इशू करती है कंपनीज़ के रिगार्डिंग कि आप कैसे अपने इश्यूज़ को लेके आइए ना, वहीं वो गाइडलाइंस भी इशू करती है किसके रिगार्डिंग, आपके जो इंटरमीडियरीज होते हैं, है ना, इंटरमीडियरीज इन द सेंस जो जैसे म्यूचुअल फंड हो गए, पोर्टफोलियो मैनेजर्स हो गए, मर्चेंट बैंकर्स हो गए, अंडरराइटर्स हो गए, लीड मैनेजर हो गए, ये सारे लोग जो बीच में वर्क करने वाले हैं ना, इनके लिए भी कोड ऑफ कंडक्ट इशू करती है कि आपको काम कैसे करना है, है ना, उन इंटरमीडियरीज पे भी फोकस करती है, उनके लिए भी गाइडलाइंस इशू करती है आपकी SEBI, है ना। उसके अलावा हैंडलिंग इन्वेस्टर्स कंप्लेंट्स, तो यहाँ जहाँ पे वो इंटरमीडिएट्स के लिए गाइडलाइंस इशू करके कि वो कहीं ना कहीं कंपनी और इन्वेस्टर के बीच में आके कुछ गड़बड़ ना करे, तो उनका काम का, का तरीका कैसा होना चाहिए, उनके लिए गाइडलाइंस इशू करती है। और पब-, दूसरी साइड इन्वेस्टर्स को अवेयर करने के लिए एडवर्टीजमेंट प्रोग्राम्स निकालती है। वहीं पे अगर ऐसा कुछ हो भी गया, कहीं कुछ गलत हो भी गया, तो इन्वेस्टर्स की कंप्लेन, इन्वेस्टर कंप्लेन कर सकते हैं और उन कंप्लेन्स को वो हैंडल करती है, उन कंप्लेन्स को भी देखती है कि अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो उसके रिगार्डिंग वो क्या ले सकती है, क्या वर्कआउट कर सकती है। जैसे मैंने आपको पहले बताया ना कि, अ, जो SEBI होती है ना वो, अ, क्वाजी जुडिशियल पावर में भी रहती है, क्वाजी लीगल पावर में भी रहती है, क्वाजी एग्जीक्यूटिव पावर में भी रहती है, तो ये सारी पावर भी है। तो अगर कोई इस तरह से कोई कंप्लेंट्स है इन्वेस्टर्स की और चीज़ें हैं ना, तो उसको भी प्रॉपर तरीके से मैनेज करती है और हैंडल करती है। इसके अलावा, अ, SEBI और क्या करती है, investor education and protection fund करती है। मीन्स इन्वेस्टर्स को एजुकेट करने के लिए, इन्वेस्टर्स की नॉलेज को प्रोटेक्ट करने के लिए वो टाइम टू टाइम बहुत सारी पब्लिकेशंस लाती हैं और उनके लिए फंड भी क्रिएट करती है। Investor education and protection fund उसको कहते हैं। और आप देखेंगे कंपनीज एक्ट में भी इस बारे में डिस्कशन किया गया है, वहाँ पे बोला गया है कि अगर कोई डिविडेंड ही है कंपनी का जो कि अनडिस्ट्रीब्यूटेड, मतलब डिस्ट्रीब्यूट किया गया पर उसको कोई क्लेम करने नहीं आया, मतलब अभी भी वो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है, मतलब कंपनी ने तो दे दिया पर उसको क्लेम करने के लिए कोई नहीं आया, उसको, उसको उस अकाउंट्स में गया नहीं वो पैसा, तो कुछ सालों का इंतज़ार होता है, सात साल तक इंतज़ार होता है और उसके बाद उस पैसे को भी उठा के कहाँ डालना होता है, इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड में। तो बेसिकली बहुत सारे नॉर्म्स क्रिएट किए गए कंपनीज एक्ट में भी, जहाँ पे इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड के लिए पैसे डाले गए कि ये पैसों का इस्तेमाल किस लिए होगा कि इन्वेस्टर्स को अवेयर किया जाए, उनको एजुकेट किया जाए, उनको बताया जाए कि कैसे कैसे चीज़ें होंगी। जो इन्वेस्टर्स एसोसिएशंस है ना, उसको फॉर्म किया जा सके कि वो समझें कि इन्वेस्टर्स को क्या-क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, उन तक पूरी नॉलेज पहुँचे और वो सारी चीज़ों को करने के लिए फंड क्रिएट किया गया। उन्हें अवेयर करने के लिए, उन्हें एजुकेट करने के लिए ही SEBI बहुत सारे पब्लिकेशंस भी लाती है। SEBI market review, SEBI newsletters, ये सारे उसकी पब्लिकेशंस हैं जो बेसिकली इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करते हैं, उनको गाइड करते हैं, उनको एजुकेट करते हैं, राइट। इसके अलावा इशू ऑफ गाइडलाइंस हमने पहले ही बात कर ली कि पूरी चीज़ों में ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए जो इन्वेस्टर्स हैं वो एक्सप्लॉइट ना किए जाए इंटरमीडिएट्स के थ्रू, कंपनीज के थ्रू, उसमें ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए वो टाइम टू टाइम SEBI guidelines इशू करती रहती है कि अब ऐसा करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, इन लोगों के लिए ये कोड ऑफ कंडक्ट है, ऐसे काम करना चाहिए। तो सभी के लिए कोड ऑफ कंडक्ट तैयार किए गए, सभी के गाइडलाइंस दिए गए हैं। अगर आप अंडरराइटर बनना चाहते हो तो आप ऐसे ही नहीं कि इंटरमीडिएट बन के आप अंडरराइटर का काम करो, आप ब्रोकर बनना चाहते हो आप ऐसे ही ब्रोकर बन जाओ, नहीं, उसके लिए आपके लिए कुछ सेट नॉर्म्स हैं। आप पहले वो क्राइटेरिया पूरी करिए, वही गाइडलाइंस आपके हैं, आप पहले वो पूरा करिए, तब आप जाके ब्रोकर बन सकते हैं, तब जाके आप अंडरराइटर बन सकते हैं, तब आप मर्चेंट बैंकर बन सकते हैं। तो इस तरह से बहुत सारी गाइडलाइंस जो हैं इशू की गई हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये जो कुछ भी SEBI के अंदर पावर में आती हैं, इन सब चीज़ों से आपका जो पूरा मार्केट है ना वो बहुत अच्छे से डेवलप होता है और ये सारी की सारी SEBI की पावर है। सो आई होप आपको क्लियर होगा। Wish you all the best, thank you so much.